चलिए देखते हैं अगला question, अगला question है question number seven, find x and y if, देखो पहला case दिया है, मतलब दूसरा case भी है, लेकिन उसके बाद देखेंगे, ठीक है, पहले पहला case देखते है, कि x plus y equal to this, x minus y equal to this, मैंने का देखो यह तो बहुत आसान हो गया, क्योंकि हमने already 10th में पढ़ चुके है, a plus b and a minus b form दिया है, तो दोनों equation को add and subtract कर देना चाहिए, जिससे हमें missing variable मिल जाए, ठीक है, अच्छा, मैंने का क्या कहा, कि add and subtraction कर देना चाहिए, मतलब add करना, मतलब equation one plus two करना, अच्छा, कोशिश करते है, one plus two करेंगे, तो इन दोनों को add करने पर क्या होगा, देखो y minus y cancel, x plus x क्या हो जाएगा, 2x, अच्छा, मैंने add किया है, तो right and side भी add होगा, अच्छा, add होगा, तो क्या होगा, seven plus three क्या हो जाएगा, ten, zero plus zero, zero, two plus zero, two, अच्छा, five plus three, eight, मैंने का, अगर ये two उस तरफ जाएगा, तो divide में, ठीक है, divide में जाएगा, मतलब कि one upon two से अंदर multiply होगा ठीक है, अच्छा, सर तो two अंदर जाके हर एक element के साथ divide में जाएगा, मैंने का, बिल्कुल, अगर divide में जाएगा, तो मैं कह सकता हूँ कि x equal to कुछ ऐसा मिलने के chance है, सोचो हर एक element को two से divide करके देखो, five, zero, one and four, ठीक है, अच्छा, सर, x मिल गया हमें, कहीं एक जगा रख मैंने बुला, चाहो तो रख सकते हो, या फिर मैंने कहा ही था, one plus two किया, वैसे one minus two कर दो, आपको फिर भी answer मिलेगा, चलिए तो y कर देते है, one minus two, अच्छा, one minus two करने पर हमें क्या मिल रहा है, दीखते हैं सर, ठीक है, x minus x, cancel, अच्छा, y minus minus y, मतलब, minus minus plus हो जाएगा, तो y plus y क्या हो जाएगा, बच्छा लोग, two y, अच्छा, अब हमें minus करना है तो ध्यान से, कि seven minus three, four, zero minus zero, zero, two minus zero, two, five minus three, two, बच्छे ने का, सर, two को फिर से divide में बेज़ेंगे, मैंने बोला, definitely, अच्छा, सोचो सरा, four divided by two क्या हो जाएगा, two, अच्छा, two divided by two, one, यहाँ पे one, और यहाँ पे zero, तो हमारे x and y मिल गए, तिया अगला question, अगला question है, find x and y, if, देखो, उसका दूसरा part दिया है, two x plus three y equal to this, इसको मैं equation one दे देता हूँ, यह equation जैसा ही दिया है, three x plus two y equal to this, this is equation two, ठीक है, अच्छा, अब मैंने क्या देखा यहाँ पे, कि भई, यहाँ पे two, यहा करते थे, वैसी करें, मैंने बुला, definitely आप, वो method इसमें use कर सकते हो, लेकिन एक और बढ़िया चीज हमने पड़ी थी, 10th में, ठीक है, RD में, लेकिन अगर आपने नहीं पुड़ी, तो कोई बात नहीं, वीडियो है, ठीक है, हमने upload किये है, आप देख सकते हो, या फिर, तो आपको क्या करना है, तब आपको एक ही काम करना है, one plus two and one minus two, मतलब equation को add करो and subtract करो, इससे आपको दो नए equation मिलेंगे, simple से, जिससे आपको मज़ा हा जाएगा काम करने में, कैसे, चलिए, चलिए, देखते है जरा, कि पर equation one plus two करने पर, ठीक है, one plus two करने पर आप दोनों को add करो, तो देखो 2x plus 3x, क्या हो जाता है, five x, ठीक है, प्लस, ठीक है, अच्छा, यहाँ पे देखो, three y plus two y, क्या हो जाता है, five y, equal two, ठीक है, अच्छा, अगर आप add करोगे, तो right side भी add करोगे, तो क्या होगा, two plus two, four, ठीक है, four minus one, three, ठीक है, three minus two, क्या हो जाएगा, one, zero plus five, ठीक है अब अब मैंने कहा कि यहां पर देखो मुझे 5 common दिख रहा है ठीक है तो अगर मैं common लूगा तो उधर divide करने डेफिनेटली भेजूँगा तो चली ज़रा कोशिश करते उससे आपको क्या मिलेगा x plus y equal to ठीक है अच्छा यहां 5 डिवाइड में जाएगा तो मुझे मिल 4 upon 5, 1 upon 5, 3 upon 5 और यहां पर मिलेगा 1 क्योंकि 5 upon 5, 1 हो जाता है अच्छा अब मैंने कहा कि 1 minus 2 तो बाकी है चली कोशिश करते है 1 minus 2 करने की कि भाई इसमें से इसे हटाएंगे तो क्या मिलेगा देखो 2x में से 3x गया ना तो minus x बचता है ठीक है एंड 3y minus 2y गया तो क्या हो ज करूंगा तो देखो 2 minus 2 बच्चे नेगा 0 बच्चे नेगा 3 minus minus 2 त्यान से अब हम माइनस कर रहे हैं तो क्या होगा 3 minus minus 2 तो minus minus plus हो जाएगा इसलिए क्या हो जाएगा 5 किसी को नहीं पता चले तो देखलो मैं यहां पर करके दिखा रहा हूँ 3 minus minus 2 minus minus plus हो जाएगा इसलिए हम बहुत ही बढ़ी असांत equation विला मैंने वाला definitely देखो इसे अंदर equation 3 बुला लो और इसे equation 4 ठीक है तो मुझे यह दिखरा है x plus y वाला and minus x plus y वाला जिससे अब पहले था उसी की तरह बहुत ही आसान equation मिल गया और इससे solve करना बहुत आसान है क्यूं क्यूंकि x minus x हमें कटता दि 2y ठीक है तो 2y equal to मुझे कुछ मिल जाएगा चलिए देखते हैं क्या मिलेगा इन दोनों का addition ठीक है अच्छा 4 by 5 plus 0 क्या हो जाता है 4 by 5 ठीक है 1 by 5 plus 5 देखो यह थोड़ा सा मसेदार चीज आ गई 1 by 5 plus 5 करेंगे तो कुछ इस तरह से मिलेगा 1 by 5 plus 5 5 यहाँ पे जाएगा तो 25 plus 1 क्या हो जाता है 26 upon 5 ठीक है अच्छा अब मैंने कहा इन दोनों का अगर same way addition करेंगे तो क्या होगा 3 by 5 plus 5 ठीक है तो यहाँ में 3 लिख देता हूँ तो क्या होगा 5 यहाँ पे गया तो 25 25 plus 3 28 upon 5 उसके बाद है 1 and minus 5 क्या होगा 1 and minus 5 मिलके minus 4 तो बच्चे ने का सर इस 2 को divide मे क्यों नहीं भेजते हैं मैंने गोला definitely भेज रहे हैं चलिए भेजिए इसे अगर यहाँ divide में भेजेंगे तो हर एक element को खा जाएगा खा जाएगा instance कि हर एक element को divide करेगा तो नीचे अगर 2 आता तो 2 टूजा कट हो जाता 4 होने की वज़े से तो 2 upon 5 अच्छा तो सर यहाँ भी सिंग मैंने बला don't worry you will get x टीच टाइम आएगा अच्छा अब क्या करें मैंने कहां देखो 3 प्लस 4 किया था ना उसी तरह से आप चाओ तो 3 माइनस 4 भी कर सकते हो चलिए equation 3 माइनस 4 करते हैं अब क्या होगा x माइनस माइनस प्लस x करेंगे तो हमें 2x मिलेगा अच्छा y 3 by 5 माइनस 5 करना है ठीक है अब हमें माइनस करना है तो चलिए कोशिश करते हैं क्या होगा कि 1 by 5 माइनस 5 करेंगी तो 5 यहां पर जाएगा तो 25 क्या है ठीक है अच्छा अब मैंने कहा 3 by 5 माइनस 5 मतलब यहां पर हो जाएगा 3 ठीक है तो मैंने देखा अगर यह 3 यहां गया तो minus 25 अच्छा ध्यान से 3 minus 25 is actually minus 22 नीचे कौन है 5 ठीक है अब अब मैंने कहा 1 minus minus 5 यानि कि minus minus plus हो जाएगा तो यहां क्या आएगा 6 तभी 2 बोला सर में सबके डिवाइड में चला जाओं मैंने बुला चला जा बेजी जाक तो क्या होगा अगर डिवाइड में गया तो इस 4 का आधा 2 24 का आधा 12 22 का आधा 11 और यहां पर इसका आधा 3 तो यह हमें x भी मिल गया अगला question कहता है find x 25 सोच रहे सर वही हम ढूंड रहे हैं मैंने क यार एक बढ़िया चीज हमारे पास दी है 2x plus y equal to 10 minus 3 and 2 जिसमें हमारे पास y की value है तो मैंने का चलिए रख देते हैं ठीक है अच्छा मैं पर यहां नहीं इसे उस तरफ ले जाता हो रखने की कोशिश करता हो जिससे थोड़ा अच्छा लगे 10 minus 3 and 2 ठीक है यह y उस तरफ ज बचेंने कहा सर यहां पर हमेंए एक बात पता है 1 मैसे 3 गया तो minus 2 0 मैसे 2 घया तो minus 2 ठीक है minus 3 minus 1 is minus 4 and 2 minus 4 जाये तो मैंने कहा देख तुझे x से है ना कि 2x ठीक है तो 2 से काम्कर सबको divided कर दे। यहां पर क्या हो जाएगा मैंने का यहां पर बच्छेगा एक ठीक है और यह यहां डिवाइड करने पर हर एक element डिवाइड होगा 2 से तो क्या हो जाएगा यहां पर minus 1 minus 1 minus 2 and minus 1 which is your required answer अगला question है find x and y if this condition given मैंने का ठीक है पर चलिए देखते हैं क्या दिया है देखो 2 बाहर दिया है मैंने का अंदर हर किसी के पास 2 दोड़ दोड़ के जाएगा और बोलेगा बहिए 2 1 जा 2 2 3 जा 6 2 into 0 0 and 2 x के पास गया तो 2 x ठीक है यह आपको कहने का मन करता यह सब का चलिए अब ध्यान देते हैं यहां पर मैंने कहा यार प्लस है यहां पर y 0 1 2 equal to दिया हुआ है 5 6 1 and 8 अच्छा अब addition करेंगे तो हर एक corresponding element का addition होगा तो क्या होगा यहां पर इन दोनों का addition होगा y plus 2 0 plus 1 1 यहां पर होगा 2 x plus 2 and 6 plus 0 6 equal to क्या दिया हुआ है 5 6 1 and 8 अब देखो equal to भी कहता है कि हर corresponding elements कैसा होगा equal यानी की y plus 2 equal to 5 ठीक है तो तभी यह 2 बोला मैं उस तरफ जाके minus हो जाओ मैंने बोला हो जाओ तो 5 में से 2 जाएगा तो 3 तभी मैंने कहा या 2 x plus 2 भी इस 8 के साथ compare होना चाहता है मैंने बोला हो जा क्या problem है यह 2 ने बोला मैं उधर जाके minus हो जाओंगा तो 8 में से 2 जाएगा तो क्या होगा डिवाइड में जाएगा तो 6 upon 2 क्या हो जाएगा 3 ठीक है चलिए तो यह हो गया हमारा answer thank you